जब एक साधक जागरूकता की यात्रा शुरू करता है जिसमें वो और ज़्यादा अवेयर और कॉन्शियस रह सके, उस प्रक्रम में तीन मुख्य कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। वास्तव में हर कोई किसी न किसी समय जागरूक होता है, लेकिन अक्सर ये जागरूकता तब आती है जब कोई कार्य पूर्ण हो चुका होता है। उदाहरण के लिए, जब तुम क्रोधित होते हो तब तुम कुछ उस क्रोध की स्थिति में, उस बेहोशी में कुछ कर देते हो जो तुम नहीं करना चाहते थे, और बाद में जब स्थिति शांत हो जाती है तब तुम्हें एहसास होता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। पहली कठिनाई ये है कि जब कोई कार्य हो रहा है उसी समय जागरूक बनना, be aware in the act. जैसे क्रोध का धुआं तुम्हारे भीतर भरा हुआ हो, उसी क्षण में जागरूक बनना एक चुनौती है, लेकिन ये असंभव नहीं है। थोड़े प्रयास से तुम इसे पकड़ सकते हो और पहली मंजिल तुमने पाली तो आधी लड़ाई जीत ली। दूसरी कठिनाई वह है जब कोई कार्य होने से पहले, रिमेम्बरिंग बिफोर the act. जब क्रोध अभी विचार के रूप में ही हो, उसे याद रखना, ये कार्य होने से पहले की एक सोच है, एक संभावना के रूप में। इसे पकड़ने के लिए तुम्हें और भी सूक्ष्म जागरूकता की आवश्यकता होगी। तीसरी और सबसे कठिन चुनौती वह है जब विचार से पहले एक भावना के रूप में इसे पकड़ना, catch it before it becomes a thought. हर विचार किसी न किसी भावना से उत्पन्न होता है। यदि भावना नहीं होगी तो विचार भी नहीं आएगा, इसलिए भावना को पहचानना और उसे समझना अत्यंत महत्वपूर्ण है। साधक को अपने विचारों और भावनाओं के प्रति सजग रहना होगा ताकि वो उन्हें पहचान सके और सजग रह सके, और तुम देख सको कि कैसे तुम इन विचारों और भावों से प्रभावित होते हो, जो कि बहुत ही बेहोशी में घटता है। ध्यान से देखो, जिसको तुम अपना विचार कहते हो, क्या वो तुम्हारा विचार है या वो किसी से प्रभावित है? यही जागरूकता की कुंजी है। प्रणाम।